नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल stocks Education में। दोस्तों, इस चैनल में मैं आपके लिए Stock Market के डेली अपडेट्स लाता रहता हूँ, सो प्लीज़ सब्सक्राइब इस चैनल। दोस्तों, चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि आपको डेली अपडेट्स मिलता रहे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे स्टॉक के बारे में जो कि काफ़ी तेज़ी से ग्रो अप हो रहे हैं, तो उनका टारगेट और सपोर्ट देखेंगे और साथ के साथ उन स्टॉक को भी देखेंगे जो कि काफ़ी तेज़ी से नीचे की तरफ आ रहे हैं, तो उनका सपोर्ट देखेंगे कि वो कहाँ पे सपोर्ट लेकर फिर से बाउंस बैक की तरफ आगे बढ़ेंगे। तो चलिए देख लेते हैं वो कौन से स्टॉक्स हैं और उन पर क्या तेज़ी देखने को मिल रही है। दोस्तों, अपने स्टॉक की बात कर लेते हैं। पहला हमारा जो स्टॉक है वो है सुबेक्स। अगर इस शेयर की बात करें तो आप देखेंगे इस शेयर में काफ़ी तेज़ी देखने को मिल रही थी, लेकिन अभी हाल ही में इस शेयर में काफ़ी कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा है। तो देख लेते हैं इनका नेक्स्ट लेवल क्या होगा, क्योंकि इस टाइम ये शेयर चल रहा है सत्ताईस रुपये साठ पैसे पे। तो दोस्तों, इनका सपोर्ट की बात कर लेते हैं, तो मुझे लगता है कि पच्चीस रुपये के आसपास ये अपना सपोर्ट लेगा, उसके बाद बाउंस बैक कर सकता है। लेकिन अगर पच्चीस रुपये भी ये सपोर्ट नहीं लेता तो बीस रुपये के आसपास फिर ये शेयर जाएगा, गिरेगा, और बीस रुपये का अगर पास गिरता है तो फिर वहाँ से सपोर्ट लेने के चांसेस बढ़ते हैं, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी बड़ा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। अगर वहाँ पे सपोर्ट नहीं है तब इसमें भारी गिरावट आएगी और ये शेयर बहुत ही नीचे तक जा सकता है, क्योंकि जिस हिसाब से ये शेयर ऊपर आया है काफ़ी तेज़ी से, तो उतनी तेज़ी से ये शेयर नीचे भी जाएगा। अगर पच्चीस रुपये भी ये अपना सपोर्ट लेकर बाउंस बैक करता है तो फिर बत्तीस रुपये तक जा सकता है बाउंस बैक के बाद। तो दोस्तों, इसमें देखेंगे इसमें जो ओवरबॉट जोन था उसके बाद इसमें करेक्शन स्टार्ट हुआ और ये शेयर करेक्ट होने लगा। आप देखेंगे उसके बाद कंसोलिडेट कर रहा है काफ़ी टाइम से, सत्ताईस रुपये, अट्ठाईस रुपये, छब्बीस रुपये के आसपास। तो इनका लेवल तो मैंने आपको बता दिया। तो अपने नेक्स्ट स्टॉक की बात कर लेते हैं। दोस्तों, हमारा जो नेक्स्ट स्टॉक है वो है टाटा मोटर्स। अगर इस शेयर की बात करें तो इस शेयर में काफ़ी तेज़ी देखने को मिल रही है और ये शेयर काफ़ी तेज़ी से मूव अप कर रहा है अपर के साइड में। तो देख लेते हैं, लेकिन मुझे दिख रहा है क्योंकि अगर आज की बात करें तो आज इस शेयर में अगर इसका कैंडल देखेंगे तो इसमें बियरिश कैंडल बना है, यानी कि ऊपर के साइड में काफ़ी बड़ी प्रॉफिट बुकिंग की गई है। तो मुझे लगता है कल इसमें थोड़ा सा करेक्शन आपको देखने को मिल सकता है। हालांकि शेयर अच्छा है और शेयर काफ़ी ऊपर तक भी जाएगा, लेकिन अभी फ़िलहाल शॉर्ट टर्म में इसमें थोड़ा सा आपको करेक्शन देखने को मिल सकता है। कल या परसों की ट्रेडिंग सेशन में आपको इसमें करेक्शन देखने को मिलेगा। आज के हाई की बात करें तो दो सौ उनचास रुपये चालीस पैसे था, लेकिन क्लोज होते होते मार्केट दो सौ सैंतीस रुपये पचास पैसे पर क्लोज हुआ, यानी आप देख सकते हैं कितना बड़ा गैप है इन दोनों के बीच में। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि इसमें कल या फिर परसों आपको थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकता है। उसके बाद जब शेयर ये बाउंस बैक करेगा तो फिर से ऊपर की साइड में जाएगा, यानी ढाई सौ, दो सौ पचास, पचपन तक जाएगा फिर से। लेकिन अभी छोटा सा आपको करेक्शन देखने को मिल सकता है। करेक्ट होने के बाद ये शेयर अगर आपको 225 के आसपास मिलता है तो इसमें लॉन्ग टर्म के लिए अपनी पोजीशन बनाई जा सकती है। अगर ये शेयर उसके भी नीचे मिल जाए तब तो और अच्छी बात है, क्योंकि ये शेयर ओवरबॉट जोन में भी इंक्लूड हो चुका है। तो जाहिर सी बात है छोटी मोटी करेक्शन आपको देखने को मिल सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा करेक्ट हो ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि ये शेयर जब उससे पहले ओवरबॉट जोन में था तो आप देखेंगे बहुत ज़्यादा शेयर करेक्ट नहीं हुआ था, थोड़े से करेक्शन के बाद ये फिर से बाउंस बैक किया था। तो सेम इस बार भी हो सकता है। तो नेक्स्ट अपने स्टॉक की बात कर लेते हैं। दोस्तों, हमारा जो नेक्स्ट स्टॉक है वो है Astral poly.
अगर इस शेयर की बात करूँ तो ये शेयर काफ़ी तेज़ी से ऊपर की तरफ गया, आप देखेंगे सडन में, और उसके बाद इसमें थोड़ा सा आपको करेक्शन देखने को मिल रहा है, यानी कि प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रहा है। तो इसमें कितना प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगा और ज़्यादा उसकी बात कर लेते हैं। तो दोस्तों जहाँ तक मुझे लगता है सत्रह सौ या फिर उसके नीचे, यानी कि सोलह सौ अस्सी रुपये तक ये शेयर जा सकता है। अदरवाइज अगर नहीं जाता तो अच्छी बात है, अगर जाता है तो आप 1680 पर अगर ये शेयर मिलता है तो आप इसमें लॉन्ग टर्म के लिए पोजीशन बना सकते हैं। ये शेयर्स जो भी बता रहा हूँ काफ़ी अच्छे से हैं, यानी टाटा मोटर्स जैसे हो गया, जैसे एस्ट्रॉल पॉली हो गया, ये सब मल्टी बैग, ये एस्ट्रॉल पॉली तो मल्टी बैगर है, तो इस शेयर को आप जितना ज़्यादा लॉन्ग टर्म के लिए हो सके उतना ज़्यादा लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं, और जितना नीचे मिले उतनी अच्छी बात है। तो इस शेयर में अपनी पोजीशन आप बना सकते हैं। तो अपने नेक्स्ट स्टॉक की बात कर लेते हैं दोस्तों, अदानी ग्रीन। इस शेयर की बात करें तो हज़ार परसेंट का रिटर्न देने के बाद अब इसमें थोड़ी सी करेक्शन देखने को मिल रहा है और ये शेयर काफ़ी करेक्ट हो रहा है। अगर इसमें आरएसआई देखेंगे तो ये लगभग ओवरसोल्ड जोन में पहुंच चुका है। तो मुझे लगता है कि अगर ये ओवरसोल्ड जाता है तो इसमें खरीदारी बनती है, क्योंकि दोस्तों उसके बाद ये शेयर ओवरसोल्ड होने के बाद इसमें फिर से बाउंस बैक देखने को मिलेगा, और जैसे ही बाउंस बैक देखने को मिलता है तो उसके बाद ये शेयर काफ़ी तेज़ी से ऊपर की तरफ फिर से जाएगा। अगर इनके लेवल की बात करें कि कहाँ पे ये सपोर्ट लेगा, तो मुझे लगता है कि इनका पहला जो सपोर्ट होगा वो 880 का होगा। अगर वहाँ पे सपोर्ट लेता है तो अच्छी बात है, नहीं तो आठ सौ बावन पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और ये शेयर आठ सौ बावन तक जा सकता है। तो अगर 880 तक जाता है तो उसमें आप एसआईपी स्टार्ट कर सकते हैं, यानी अपने कैपिटल को इंस्टॉलमेंट में बांट कर खरीदारी की जा सकती है इस शेयर में। तो नेक्स्ट अपने स्टॉक की बात कर लेते हैं, बंधन बैंक। दोस्तों इस शेयर में भी काफ़ी तेज़ी से ग्रो अप हुआ, लेकिन उसके बाद ये शेयर भी अब काफ़ी वहाँ पे जाके स्ट्रगल कर रहा है। तीन सौ इक्यानवे रुपये पच्चीस पैसे में इस टाइम ये शेयर चल रहा है। तो इनका नेक्स्ट सपोर्ट क्या होगा उसकी बात कर लेते हैं। तो जहाँ तक मुझे लगता है तीन सौ अस्सी रुपये के आसपास ये सपोर्ट अपना ले सकता है, फिर बाउंस बैक करेगा चार सौ की तरफ। अगर तीन सौ अस्सी पे सपोर्ट नहीं लेता तो फिर तीन सौ साठ रुपये या फिर उसके नीचे भी ये शेयर जा सकता है। तो इस पर ज़रूर नज़र बना के रखें। नेक्स्ट अपने स्टॉक की बात कर लेते हैं, एशियन पेंट। दोस्तों ये तो वो शेयर है जिसे आप पूरी ज़िंदगी या फिर कहिए अपने नेक्स्ट जनरेशन के लिए भी खरीद के रख लें तो भी कम है, क्योंकि इस शेयर में बहुत ही तेज़ी है। तो अगर ये शेयर आपको सस्ते में मिल रहा है तो ज़रूर से ज़रूर ख़रीदारी कर लेनी चाहिए। लेकिन अगर गिरावट की बात करें, क्योंकि ये शेयर आप देखेंगे काफ़ी ज़्यादा ओवरबॉट चल रहा था काफ़ी टाइम से, तो गिरावट तो बनती है। तो मुझे लगता है ये शेयर अगर यहाँ से गिरता है तो ये छब्बीस सौ के आसपास जा सकता है। तो अगर उसके आसपास जाता है तो आप ख़रीदारी करके लाइफ टाइम के लिए रख सकते हैं। अदरवाइज़ अगर उसके नीचे आता है, यानी कि अगर सत्ताईस सौ के भी नीचे आता है तो भी आप अपनी इंस्टॉलमेंट में ख़रीदारी कर सकते हैं, उसके बाद छब्बीस सौ तक मान सकते। तो दोस्तों ये वो स्टॉक्स हैं जिनका टेक्निकल एनालाइज मैंने किया अपने पॉइंट ऑफ व्यू से। आप अपने पॉइंट ऑफ व्यू रख सकते हैं और अपने हिसाब से एनालाइज कर सकते हैं, लेकिन जो भी मैंने सपोर्ट और टारगेट बताया उसको ज़रूर से ज़रूर नोट कर लीजिए या फिर अपने दिमाग में रखिए, ताकि अगर वो शेयर्स उतना नीचे गिरते हैं तो आप वहाँ पे बाइंग कर सकें। अदरवाइज अगर वो उसमें वहाँ पे सपोर्ट लेता है तो वहाँ पे भी बाइंग किया जा सकता है, जिन स्टॉक का मैंने वहाँ पे बाइंग बताया है।
आप सेल भी कर सकते हैं अगर उसमें ऊपर की तरफ से गिरावट आती है तो। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.